दोस्तों बात करें दुनिया की हर बड़ी टेक कंपनी दस अलग लग चीजों पर काम करती है लेकिन उसमें से एक या दो चीजे ही हिट होती है और वो एक दो चीजे सबको याद रह जाती है लेकिन किसी को यह याद नहीं रहता उनमें से आठ कौन सी चीजे फ्लॉप होई और उसमें से एक दो और ऐसी चीजे होती है जिनके अंदर पोटेंशिल होता है कुछ नया करने का लेकिन वो कुछ नया करनी पाते है जी हां आज ही हम ऐसी कुछ टेक्नोलोजीज और कुछ ऐसी कमचीज के बार में बात करने वाले है जिन में लगता है कि पोटेंशिल है कुछ करने का लेकिन फिर भी करनी पार है बुरी तरीके से फेल होगा या फिर फेल होने की कगार पर आल्रेडी आचुके वीडियो कर आप लोगो को पसंदा रहा हो लाइक कर सकते हो सब्स्राइब कर सकते हो चल्को लेकिन सबसे पहले एक बात बताने वालों कि यहां पर जो वन उफ बिगेस्ट फिलियर मैंने गूगल की तरफ से हाली में देखा है ना वह है गूगल का Stadia आप कि गूगल कर दीआ कि गूगल सेडिया कोई लोग खत्म कर रहा। लेकिन ौगल स्टीडिया था क्या देखो भी इस चीज़ को यहां पर हिट नहीं बना पाई, 2019 में चीज़ को इंट्रड्यूस किया गया था, और यह क्लेम किया गया था, कि यह फ्यूचर होगा गेमिंग, जब कहीं भी बैट के अपना मन पसंद गेम खेल पाएंगे, लेकिन यार, इस चीज़ को यह लोग इंट्रड् लेकिन गूगल का चलो मन गूगल स्टेडिया फेल था, लेकिन गूगल का एक हाडवेर डवाइस भी था जो बहुत तरीके से फेल हुआ, और वो है गूगल का पिक्सल फोर्ट, हाला कि यह भी पिक्सल सीरीज बहुत अच्छी, पिक्सल 7, 6 है, बढ़िया फोन से आपर नि लेकिन प्रॉब्लम यह थी कि यह वाला जो डवाइस था इंडिया में काम नहीं कर सकता था, यानि कि जो फेस स्कैनिंग, जो सोली रेडार के सेंसर थे, वो इंडिया में पब्लिक यूज के लिए से अवाइलेबल नहीं थी फ्रिक्प्रेंसी जिस पे ऑपरेट करता था, इसलिए फोन इंडिया में नहीं आया, उपर से बात की जाया, तो इसका सेंसर इत्ते ज़्यादा एक्यूरेट भी नहीं थे, उपर से बात किया तो फोन का जो लुक और फील था वो यहाँ पर खराब कर दिया, और यह एक रिजने की लिमिटेड रीज थी, हर जगे और उसके बाद गूगल ले जो आईडिया था ना, जेस्चेर के साथ पूरे फोन को कंट्रोल कर ले, सारे चीज़े ड्रॉप कर दी, और अभी जैखा जा तो नॉर्मल जो चीज़े चलती, उनके उपर यह लोग काम करें, लेकिन अगर मालो यह चीज चल जाती, और गूग फेस्बुक ने अपना नाम मेटा रखा है ना, तब से फेस्बुक के साथ कोई चीज़ अच्छी नहीं हो रहे, फेस्बुक ने पहली बार जो यूजर बेस होता है, वो यहाँ पर कम होने लगा, एक्टिव यूजर बेस के अंदर कमी आने लगी, यहां तक की बात की जाया तो जहां Metaverse की उपर कूद रहे थे, पूरे 2022 में Meta से ऐसा कोई बड़ा hardware announcement सुनने को नहीं मिला, जिससे देखके कुछ लग सके ही कि इनका future में प्लान किया, हलाकि Meta वालोंने Metaverse में बहुत बड़ी bet लगाई है, लेकिन उनको जो पूरा Oculus वाले division है, वो भी हाँ पे और अभी भी देखा जाया, तो जो Meta ने जो चीज़ प्रॉमिस करी थी, उससे वो काफी जादा दोर है, खैर उम्मीद करते हैं कि 2023 या आने वाले future में कुछ अच्छे products लाए, Metaverse को successful बना कर देखा है, तो एक काफी अच्छी चीज़ होगी, लेकिन अभी तक जब से Facebook ने परना Meta बदलेना, तो अब तक Meta के साथ कोई भी खची चीज़ हो नहीं रही है, देखते हैं आने वाला future Meta के साथ क्या रहता है, और अगर मैं Facebook के बारे बात कर रहा था, तो Apple के बारे भी बात कर सकता हूँ या पर, क्योंकि बात की जाए तो Apple एक ऐसी कमती जब भी वो stage पर चले की कोई चीज़ अनॉंस करती है ना, तो उसका देखने का मज़ा भी काफी अच्छा लगता है, और वो चीज़ आने वाला समय मार्केट में आ जाती है, चाहे में iPhone 14 Pro के Dynamic Island के बारे बात करें, या किसी और प्रोडट के बारे में बात करें, लेकिन Apple का एक ऐसा प्रो आपके डिवाइस को चार्ज करती रहेगी, बहुत अच्छा कंसेप्ट था, लेकिन ये चीज़ मार्केट में कभी आई ने, लगता था अप्ल कोई चीज़ उनकी चल जाएगी, आगे चल के इस पर कुछ ना कुछ दिखा देंगे, लेकिन ये कंसेप्ट कभी काम किया ही न बात ये कि जब इसके डिसकंट्यूनियर की ख़बर आईती न, ठीक उसके एक साल के बाद यहां पर इनों ने लॉंच कर दी, अपना जो मैक सिफ होता आईफोन 12 के साथ वो, जो एक ऐसी चीज़ जान लगा कि एपल के एर पावर का एक रिप्लेस्मेंट हो सकता है, और सिर का बिक्स भी, देखो गूगल का गूगल एसिस्टेंट आता है, अच्छे तरीके चलता है, एपल का एपल सीरी भी धंका चल जाता है, एमिजन का अलिक्सा भी काफी अच्छा है, लेकिन सैमसंग का बिक्स भी यार मार्केट में इतना अच्छा नहीं, और मैंने देखा ली का Bixby आचकल यूस करते हैं, देखो बात जन की यहां फर यहां फर यह, कि जो ह menor की ईपकार लीदेखे लेकिर में उट्वी पिशाथ जैदा है, बातके आतरीकमाइज और ना लेकिन उसको बात करते ऑद wa uptonize नहीं था, हाला कि कुछ काम यह अच्छा भी परफॉर्म करता लेकिन बात किया तो ओर यूजर एक्सपीरियन्स और जो लोग थे ना उन्हें इत्या खास पसंद यहां तक कि Samsung ने अपने फोन के अंदर dedicated Bixby बटन भी डाला था लेकिन वह चीज भी लोग ने डिभाइंड करी कि उसको रिमैप किया जा सके ताकि उसका कुछ और यूज भी यहां पर निकाला जा सके खर इसके बास Samsung को लगा कि यहां पर Bixby से काम नहीं बन रहा है इसी के साथ ही बात किया तो Samsung ने Galaxy Home भी उतार रहा था जो कि dedicated Bixby के hardware पर चलता था लेकिंग कि आप लोग को मालूम है कि वो प्रोड़क भी मार्केट में कभी नहीं आया तो हाँ दोस्तो Bixby भी ऐसी चीज़े जिसका मतलब Samsung का one of the most ambitious project था अभी भी Samsung ने इसे जिंदा रखा है लेकि लगता नहीं इसका यू वो फ्री में अपग्रेड कर सकते थे Windows 11 पे लेकिन एक छोटी सी दिख करती है यहां पे बोला तो गया था फ्री अपग्रेड है लेकिन हर किसी को फ्री अपग्रेड नी मिला कुछ जादा पुराने PCs थे उनके अंदर Windows 10 अगर चल रहा है तो उनको अपग्रेड की परमीशन Windows 10 के साथ लेकिन वो मॉडिल उसके अंदर ही ने तो Windows 11 पे अपग्रेड कर ही नहीं सकता यह एक सबसे बड़ी दिखकती और कुल मिला के बात की जाए तो इससे ही हुआ कि Windows 11 तो चलो फ्री मिल गया लेकिन फ्री में सिर्क कुछ ही लोगों को मिला जिन्हों ने एक तरह से न लेकिन एक तरह से दिखा जा तो अप्डेड कई लोग को यहां पे मिला नहीं हाला कि Windows 11 एक अच्छा हुए ऐसे जिसे आप काफी लोएंड हाडवेर पर भी चला सकते हैं लेकिन अपने TPM के कारेड़ इसने लोगों यहां पर नहराश किया और इसी के साथ ही बात करूँ ए पर शरक्या हुआ आपको पता है इसके बाद कुछ और इन्होंने फोन निकाले वो नहीं चले इसके बाद इन्होंने यहां पर कोशिश करी थी हम्डी ग्लोबल के साथ जिसके अंदर हम्डी ग्लोबल ने Nokia ब्रांड का यूज करके लाइसंस लेकिं यहां पर री एंट्री कह सको इसके साथ ही बात की जाते हैं इन्होंने मल्टीपल फोन को यहां पर आज तक निकाल चुके लेकिन किसी भी फोन में वो दम नहीं है जिसे मार्केट में यहां पर रेक्यमेंड कर सकें इवन बात किया तो कई बार लगता है कि यह जिस रेट किया ना जो स्पैसिफिक नोकिया का नाम देखें लोग अभी भी mobile phones को यहां पर ले लेते हैं लेगन पता है problem किया Nokia के साथ यहां पर अभी वो ऐसा प्रोड़क्ट निकाल ही नहीं रहे जिसे हम लोगों यहां पर रेक्यमेंड कर सकें अगर Nokia को अच्छा काम करें कोई अच्छा प्रोड़क्त निका कर रहे हैं उनके फोन से पिक रहे हैं नौड काफी धुम मचा रहे हैं वन प्लस टेंटी को लोगों ने पर पसंद किया अच्छी बात है लेकिन इक बात यहां पर है कि वन प्लस में वह आसा मज़ा वह एक्साइटमेंट नहीं आता जो एक जमाने में आता था एक छोटा से ए पैने जो पुराने वन प्लस के फोल्स यहां पर यूज़ कर रहे हैं वह इस बात को बहुत अच्छी तरीके से समझ सकते हैं मेरी नजर में वन प्लस नौड वन था तब तक यह लोग बहुत अच्छा कर रहे थे उसके बात से लगा कि कमती सर्फ हवाबाजी पर जादा काम ला गया था और पीटलॉक की बात कर रहे तो उनके ट्वीट्स वगरे देखके ऐसा लगता है कि कहीना कि उनका फोकस इस समय ओपो की उपर जादा है ऐस कंपेर टू वन प्लस यानि कि अगर वन प्लस में पुराना वाला फेक्टर अगर दुबार से वापस आ जाए तक बह वापस आजाए और यह देखना है कि नथिंग वाली कंपनी के साथ किस तरीके से कंपीट करते हैं तो दोस्तों बात किया है तो यह थे कुछ स्मार्टफोन और टेक की दुनिया के फेल्स आपको इन में से सबसे बड़ा फेलियर है पर कौन से लगता है यह बात आप मुझे और फेलियर हो तो वो भी नीचे कमेंट बता ना भूला थेंक का कुईटी देखने के लिए पसंदर लाइक करो शेर करो सब्सक्राइब करो चलको मैं आप सब्सक्राइब के अंदर गुडबाई